अपनी जबर्दस्त स्रम शक्ति के सहारे राजस्तान के विकास में महतुपूर्ण योगदान देने वाले भील समाज की हालत ये है कि वो आर्थिक, शेक्षनिक, सामाजिक और शारिधिकी नहीं अपितु जीवन के हर क्षित्र में बिलकुल पिछड़े हुए हैं इसके बावजूद आलम ये है कि आजाद भारत में बनी किसी भी राजनितिक दल के सरकार ने भीलों की दशा सुधारने के लिए अवल तो कोई प्रभावी कदम उठाय ही नहीं और फोरी तोर पर अगर कोई कोई कोशिश हुई भी तो उसका लाब भील समाज को नहीं मिल पाय राजस्तान का गौरव साली अध्याई भीलों के साथ जुड़ा हुआ है भील हमारे इतियास के स्वणिम पन्ने है भीलों ने महराना कुंबा महराना प्रताप और हमारे तमाम मेवार के बड़े-बड़े मनसबदारों के साथ मिलकर इस प्रदेश के लिए बहुत शाहदत लेकिन ये विडम्बना है कि आजादी के 64 साल बात भी भील वहीं है जहां 64 साल पहले थे प्रकारांतर में बनी कमोवे सबी सरकारों ने बीलों की सुद लेने की कभी कोई कोई कोशिच नहीं की है इसलिए उगते सूरज की एक भील उपहली कीरन मैं दावा करताऊं कि भीलो बील जाती के इस दर्द को जब देश व समाज के किसी प्रभावशाली व्यक्ति ने नहीं समझा तो स्वेम बील जाती के ही कुछ जागरुक लोगों ने राजस्थान बील समाज विकास समीति के नाम से एक संग्डन बना कर समाज में चेतना जागरित करने का बीड़ा उठाय है इसके लिए वो राज्य के प्रतेक तैसिल मुख्यले पर बील समाज के आध्यात्मिक सम्मेलन आयुजित कर रहे हैं जहां उन्हें कुरीतियों को छोड़ने का संकल्प दिला कर राजनितिक रूप से लाममंद किया जा रहा है हम बिल समाज को यहां सुसंगडित कर रहे हैं एक मंचपल ला रहे हैं और जो समाज में जो कुरीतियों हैं उन कुरीतियों को मिटाने के लिए इस सबको समझाया जा रहा है और विशेश तोर से हम जोड़ दे रहे हैं शिक्षा पर क्योंकि शिक्षा ही एक ऐसा ऐसी एक मोटे अनुमान के अनुसार राजस्तान में भीलों की संख्या लाखों में है लेकिन एक जुट नहीं होने के कारण कोई भी राजनितिक दल उन्हें वो तवज़ो नहीं देता जेसी की वास्ताओं में उन्हें मिलनी चाहिए इसी का दुश्परिणाम यह है कि वर्षों से भीलों के उत्थान के खातिर संगठन के पदादिकारियों द्वारा की जा रही पांच प्रमुक मांगों पर आज तक नहीं तो किसी अधिकारी और नहीं किसी राजनिता ने ध्यान देने की जैमत उठाई है पांच मंगे अमन राजस्तान सरकार के सामने रखी है संभाग में जो उपी हो जाना लागू है वह पुरे राजस्तान में लागू है उल्ता कि हमारे बील समाज का नहीं ए कर्षि कनेक्शन की जो कर्षि कनेक्शन में पांच वी मांग हमारी है वर्सों से वन वीबाग का जितनी भूमी है अपनी इन जायज मांगों को नहीं माने जाने से भीलों में भारी आक्रोश व्यापत है तता जैसे जैसे भील जाती में एक जुटता आती जा रही है वो भी अपना हग हासिल करने के लिए आंदोलन की रहा पर अग्रसर होने का मानस बना रहे हैं भीलों की विडमना को सिर्फ इसी बात से समझा जा सकता है कि क्रशी कनेक्शन लेने के लिए उन्हें भी उतनी ही डिमान राशी जमा करवाने पड़ती है जितनी की एक सामाने वर्ग का व्यक्ति जमा करवाता है एसे में वो भील जिसके पास समपत्ति के नाम पर सिर्फ मिट्टी की एक केलडी वे हांडी ही होती है वो भला किस प्रकार से अपने खेत पर बेजली का कनेक्शन करवा सकता है क्या इस समानता को दूर करने की जहमत कभी किसी राजनेता द्वारा उठाई जाएगी आज यही वो यक्ष प्रशन है जो भीलों के सामने मुहबाएं कड़ा है भगवान राम को जूटे बेर खिलाने वाली शबरी के वन्शजों को आजादी के बाद एस्टी के नाम पर आरक्षन तो जरूर मिला लेकिन अपनी कई कमजोरियों के चलते बील समाज उस आरक्षन का लाब नहीं उठा पाया समाज के इस दर्द को राजस्तान बील समाज विकास समीती ने बैखुबी समझा है और अब वो विभिन कारेक्रों के मध्यम से अपने समाज में राजनेतिक और समाजिक चेतना लाने का प्रयास कर रहे हैं तो ऐसे में अगर हम धरातल की इस्तिति का आंकलन करें तो वास्तों में बील समाज की आर्थिक और समाजिक इस्तिति इतनी नाजूग है कि यदि हमारी सरकारें सही माइने में दलितों का उद्धार करना चाहती है तो उन्हेंने भिल समाज की इन पांचों मांगों को हर हाल में पूरा करना चाहिए ओमकसारा, ETV News, भिल वाडा